Labeling का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Labeling का मतलब होता है किसी चीज़ पर किसी चीज़ का लेबल लगा देना। लेबल लगाना मतलब कि चिन्हित कर देना या उस चीज़ का नाम लिख देना। यानी कि मान लीजिए आपके किचन में पांच डिब्बे हैं जो बिल्कुल देखने में एक जैसे हैं, तो उनमें आपने अंदर क्या-क्या लिखा हुआ है ये अगर आप किसी पर्ची पर लिख कर उसके ऊपर चिपका देते हैं तो उसको लेबल करना कहते हैं। या फिर मान लीजिए अलग-अलग कंपनी जो है अलग-अलग प्रकार के प्रोडक्ट बनाती है तो उन प्रोडक्ट्स पर लिख दिया जाता है कि ये, ये प्रोडक्ट है, फलां प्रोडक्ट है, फलां प्रोडक्ट है, तो उसको भी Labeling कहते हैं। यानी कि किसी चीज़ पर किसी चीज़ का लेबल लगाना, किसी चीज़ का ठप्पा लगा देना या किसी चीज़ का चिन्ह या निशान लगा देना। यानी कि जैसे आप मान लीजिए कहीं मैप देखते हुए जा रहे हैं तो उस मैप पर आपने कहीं जगहों पर निशान लगा दिए कि यहाँ मुड़ना है, यहाँ रुकना है, तो वो एक Labeling हो गई। तो इस तरीके से इसको Labeling कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि Labeling से यानी कि लेबल लगाने से या चिप्पी लगा देने से या लगाकर या लिखकर कुछ चिपका देने से हमें कंटेनरों की सामग्री की पहचान करने में मदद मिलती है, तो आप कहेंगे Labeling helps us identify the contents of containers. Labeling helps us identify the contents of containers. या अगर आप ये कहना चाहें कि मानचित्र पर Labeling से हमारा रास्ता ढूंढना आसान हो गया, तो आप कहेंगे the labelling on the map made it easy to find our way. या अगर आप ये कहना चाहें कि उपभोक्ता सुरक्षा के लिए उत्पादों की उचित Labeling महत्वपूर्ण है, यानी कि जो प्रॉपर लेबल उस पर लगाना ज़रूरी है कि ये चीज़ खाने की है, नहीं खाने की है, या इसमें क्या-क्या सावधानी बरतनी है, क्या प्रोडक्ट है, तो आप कहेंगे proper labelling of products is important for consumer safety.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।